Acharya जी प्रणाम। मैं परिवार के साथ रहती हूँ पर सिंगल हूँ और जॉब करती हूँ। जॉब के बाद का जो टाइम है उसमें कोई काम करती हूँ, जैसे अभी लास्ट में आपका वीडियो देख रही थी तीन चार महीनों से। बाद में ऐसा होता है कि मैं देखना बंद कर देती हूँ, मतलब सिर्फ सुनना ही करना है मेरे को और कुछ नहीं करना है तो छोड़ देती हूँ। ऐसे कई काम करती हूँ, छोड़ देती हूँ, छोड़ देती हूँ, फिर भी मन में दुख होता है कि अरे समय तो चलता जाता है, मैंने तो कुछ किया ही नहीं, मैं कुछ कर हूँ। बाद में सोचती हूँ कि क्या करूँ, कैसे करूँ तो सही राह पे चल सकूँ, पर वो समझ भी नहीं आती है और खुशी खुशी करूँ, छोड़ ना पाऊँ, तो उसके लिए कुछ बताइए।
उसके लिए ये तो पता हो कि जो कर रहा है उसका नाम पता पहचान क्या है और वो जो कुछ भी कर रहा है वो क्यों कर रहा है। मुझे अपनी हालत ना पता हो, मुझे अपना परिचय ना पता हो, कुछ भी नहीं जानता हूं मैं अगर अपने बारे में, और फिर मैं अपनी भलाई के लिए कोई निर्णय लूं, जीवन में चलने के लिए कोई रास्ता चुनूं, तो क्या मेरा निर्णय या चुनाव सही हो सकता है? मैं दवाई की दुकान पर जाऊं और उससे कहूं दवाई दे दो, तो वो कहेगा या तो पर्चा दिखाइए या अपना मर्ज़ बताइए। आप कहें नहीं मर्ज़ इत्यादि कौन पता करे, तुम दवाई दे दो, कोई भी दे दो, इतनी दवाइयाँ तो हैं तुम्हारे पास। तो कहीं नहीं कुछ अपने बारे में बताइए। आप कहें यार तुम जिद क्यों करते हो, महाकंजूस हो, या हज़ारों दवाइयाँ तुम्हारे स्टोर में दिख रही हैं हमें, कोई भी उठा के दे दो ना। वो भी कहे भाई तो गला साफ करने की गोली दे दे कि लो यही ले जाओ। फिर अगली बार आए फिर कहें कुछ दे दो, वो आपको कैल्शियम की गोली थमा दे कि लो इसको ही चूस लेना। हम्म कितने दिन तक आप गला साफ करने की गोली और कैल्शियम की गोली से दिल बहला लेंगे? कितने दिन तक आपको उनसे स्वास्थ्य लाभ मिलता रहेगा? आदमी जो कुछ भी करे किसी उद्देश्य से करे ना, और उद्देश्य बनाने के लिए पहले यह तो पता हो कि मुझे चाहिए क्या। जो आपको चाहिए वही आपका उद्देश्य है, और क्या मुझे चाहिए उसके लिए पहले ये पता हो कि मेरी हालत क्या है, मैं हूं कौन, मैं तलाश क्या रही हूं। जिसको नहीं पता वो क्या तलाश रहा है उसके लिए तो कुछ भी चलेगा, और जो कुछ चलेगा सब असफल हो जाएगा।
भाई अगर आपको नहीं पता कि आप कहाँ को जाना चाहते हैं तो फिर आप कोई भी रास्ता ले सकते हैं। आप रेलवे स्टेशन पर खड़े हैं और वहाँ पर 16 प्लेटफॉर्म है, 12 गाड़ियाँ खड़ी हैं, आप जानते ही नहीं आपको जाना कहाँ है, तो आपको कौन सी गाड़ी चढ़नी चाहिए? कोई भी चढ़ जाओ। बात यह है कि गाड़ी तुम कोई भी चढ़ लो, मंजिल तक तो नहीं पहुंचोगे, हाँ कहीं को पहुंच जाओगे। आम आदमी अपनी ज़िंदगी में यही करता रहता है, वो जानता ही नहीं है वो कौन है, उसे जाना कहाँ है, तो किसी भी गाड़ी पर चढ़ जाता है, कोई भी दवाई खा लेता है। ना उसे अपनी मंजिल पता है, ना उसे अपना मर्ज पता है। तो कुछ देर तक तो ठीक लगेगा, छक छक पैसा चल कलकत्ता, छक छक पैसा चल कलकत्ता। गाड़ी चली, बड़ा मनोरंजन हुआ, आवाज़ आ रही है, इंजन का सुमधुर संगीत। कुछ देर तक तो अच्छा लगेगा, मनोरंजन हो गया। थोड़ी देर में कहेंगे ये कहाँ आ गए, और जहां आ गए वो जगह कुछ खास पसंद नहीं लगा रही, तो फिर कुछ और करेंगे, वहां भी किसी गाड़ी में बैठ जाएंगे, वहां से भी कहीं को पहुंच जाएंगे। ऐसे ऐसे करके जिंदगी बीत जाए। ठीक है, झंझट टूटा। सबसे बड़ा झंझट तो समय है, काटे नहीं कटता। बिता लीजिए ऐसे ही। चाहिए क्या है पहले इसका तो कुछ निर्णय करिए ना, और उसके लिए कोई बहुत बड़ी खोज नहीं चाहिए, ईमानदारी चाहिए। जीव की अभिलाषा क्या है, मन का आग्रह क्या है, कुछ पता तो करिए। क्या पाने के लिए व्याकुल हैं? नहीं तो समय गंवाने से ज्यादा सरल कुछ भी नहीं है। समय बचाने के लिए कुछ करना पड़ता है, गंवाने के लिए तो बैठ जाओ, सो जाओ, गिर जाओ, समय तो बीतता ही रहेगा, टिक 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 टिक। इसीलिए अधिकांशतः हम जो काम करने का संकल्प लेते हैं वो काम भी हम पूरा नहीं कर पाते। कभी देखा है लोग उद्देश्य बनाते हैं, कसम लेते हैं, व्रत लेते हैं, ये काम पूरा करूंगा। 90% वो उस काम को पूरा कर नहीं पाएंगे, दुखी हो जाएंगे। और जो 10% पूरा कर लेंगे वो इसलिए दुखी हो जाएंगे क्योंकि पूरा करके भी कुछ खास मिला नहीं। जो पूरा नहीं कर पाएंगे इसीलिए नहीं पूरा कर पाएंगे क्योंकि आपने काम ही गलत चुना है। जब आप जानते ही नहीं कि आपके लिए क्या काम सही है, जब आप जानते ही नहीं कि आपके भीतर कमी किस चीज़ की है, आपको खल क्या रहा है, आप मांग क्या रहे हो? तो फिर आप कोई काम करने कैसे लग गए? पर हम कर जाते हैं कुछ भी। पहले ये निश्चय तो करिए कि हमें चाहिए क्या, फिर जो चाहिए हो उसको पाना मुश्किल भी लगे तो भी उसके लिए प्रयत्न करिए, संघर्ष करिए। उसमें आपको असफलता भी मिलेगी तो इतना संतोष तो रहेगा ना कि प्रयत्न सही दिशा में था। हम्म? सही दिशा में धीरे धीरे बढ़ो, वो सही है, या यूँ ही किसी दिशा में व्यर्थ ही दौड़ लगा दो, वो बेहतर है। जितनी तेजी से दौड़ लगाओगे उतनी तेजी से दौड़ के वापस भी आओगे, कहोगे बेकार ही भाग गए जिधर को गए। धीरे ही बढ़ें लेकिन सही लक्ष्य की ओर बढ़ें, वो ज़्यादा ज़रूरी है ना। दफ्तर से आने के बाद आपके पास खाली समय है, हम्म? उसका आपको उपयोग करना है। किस लिए करना है? भीतर के खालीपन को खाली समय से भरना है। भीतर का वो खालीपन क्या मांग रहा है, पूछिए ना अपने आप से। उसमें आप कुछ भी अगर अनर्गल पदार्थ डाल देंगी तो भीतर का खालीपन नहीं भर जाना। उसे कोई विशिष्ट वस्तु ही चाहिए, वो उसको दीजिए, फिर वो शांत होगा, चुप होगा। हम्म? कैसे पता करें कि वो कौन सी चीज़ है जो हमारे भीतर एक खालीपन को चाहिए? शुरुआत उन वस्तुओं को नकारने से करिए जो आप अपने आप को देते रहे हैं और जिनसे कुछ हासिल नहीं हुआ। आज तक बहुत साधनों का इस्तेमाल करा है ना अपने आप को तृप्त करने के लिए, तो पहला काम तो ये करें कि उन साधनों पर दोबारा आशा मत बांधें। जब दिख गया है कि इन सब चीज़ों को आजमा लिया और आजमाइश असफल रही, तो बार-बार उन पर आस क्यों बांधनी, बार-बार एक ही गड्ढे में क्यों गिरना?
फिर कुछ नया प्रयोग होगा, फिर संभावना बनेगी अपने आप से आगे जाने की। हम्म? ये पक्का समझ लीजिए कि अभी तक आप जिन चीज़ों को पाने की कोशिश करती रही हैं उनमें व्यर्थ समय ही गया है। कुछ और चाहिए जो अतीत से बिल्कुल असंबद्ध हो, पुराने ही जैसा ना हो। अब मज़ेदार बात यह है कि जब कुछ ऐसा पाने निकलते हो जो पुराने जैसा ना हो, तो जो पाने निकला है उसको भी पुराने जैसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप पुराने ही जैसे हो तो आप लक्ष्य भी कैसा बनाओगे? पुराने ही जैसा। पुराना आदमी, पुराना लक्ष्य, पुरानी असफलता, वहीं के वहीं। फिर पुराना आदमी, फिर पुराना लक्ष्य, फिर पुरानी असफलता। आदमी को ही नया होना पड़ेगा, व्यक्ति ही दूसरा चाहिए। ये जो दूसरा व्यक्ति है, शायद यही लक्ष्य है पुराने व्यक्ति की बेचैनी का। आपको ऐसा लगता है कि दफ्तर के बाद का जो समय है उसको भरना है, पर कहीं ऐसा तो नहीं कि दिन भर की ही जो अपूर्णता है वो शाम और रात के उन कुछ खाली घंटों में अभिव्यक्त होती है। अगर दिन ही पूरा दूसरे तरीके से बीत रहा हो, अगर दिन को बिताने वाला व्यक्ति ही दूसरा हो, अहम ही दूसरा हो, केंद्र ही दूसरा हो, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि शाम के वो घंटे फिर समस्या रहेंगे ही नहीं। जब तक जिसने पूरा दिन काटा वो व्यक्ति पुराना ही है, तब तक शाम की उसकी समस्या भी तो पुरानी ही रहेगी ना।
तो ये ना कहिए कि दफ्तर के बाद जो समय बचता है वो समस्या है। 24 घंटे का समय बिताने वाला जो मन है, जो अहम है, जो केंद्र है, उस पर ध्यान दीजिए। वो किस तरीके से प्रतिक्रियाएं करता है, कैसे संबंध बताता है, किन चीज़ों को मूल्य और महत्व देता है। हम्म? फिर शाम का मसला अपने आप सुलझ जाएगा, फिर शाम को अपने आप कुछ नया होने लग जाएगा। नहीं तो दिन पुराना तो शाम भी पुरानी। हम्म? इन दोनों में से जिसको बदलना आपको ज़्यादा आसान लगे वहीं से शुरुआत कर लीजिए। मैं तो कहूँगा दोनों बदलें एक साथ तो सबसे अच्छा। दोनों एक साथ ना बदल सकते हो तो पहले शाम बदल डालिए, बस अतीत को दोहराइएगा मत। हम्म?